विंटर के सीजन में समर का ड्रेस ऑर्डर कर दिया, क्या करूं, पसंद ही यही आया। पार्सल आए एक हफ्ते से ऊपर भी हो गया, लेकिन ये ठंड मुझे इजाज़त ही नहीं दे रही कि मैं इसे ट्राई करके देखूं, एक बार फिटिंग तो चेक कर लूं। आज निकाला है ये कि चलो इसको एक बार ट्राई करके देखती हूँ मेरे नाप का है भी या नहीं। देखो टैग भी आपके सामने ही कट कर रही हूँ, पहन के बताती हूँ। वाओ लवली, पैसा वसूल।
<laughs> वो मॉडल लोग ऐसे ही करते हैं ना। ड्रेस अच्छा लग रहा है ना, फिटिंग भी एकदम परफेक्ट है। मैं ये सोच रही थी कि कहीं ज्यादा टाइट ना हो, लेकिन बढ़िया है।
जब लोग आपकी बराबरी नहीं कर पाते तो वो आपको गिराने का काम करते हैं ताकि खुद का कद ऊंचा कर सके। ऐसे लोगों के लिए आप टफ competition होते हैं। So be proud of yourself कि आप उनकी सोच से बहुत आगे हैं। लिखने का शौक मुझे शुरू से ही रहा और बचपन में अपने इस शौक के चलते घर की कहानियां भी लिख डाली थी। कॉपी जब पापा के हाथ में लगी तो डांट भी पड़ी और मार भी। सुनाया पकड़ के कि लोगों को आना जाना इस घर में लगा रहता है, कोई देख लेता पढ़ लेता तो क्या सोचता। <laughs> उन्हें उसी वक्त ये समझ जाना चाहिए था कि उनके घर में एनिमल की रणबीर कपूर पैदा हो चुकी है, जिसे इस बात से कोई फर्क पड़ता ही नहीं है कि कोई क्या सोचता। भाई हर घर की कहानी एक जैसी है, कैरेक्टर ही तो बदले होते हैं। खैर मुझे फर्क पड़वाने के चक्कर में लोगों ने अपना बड़ा गवाया है, टाइम भी और पैसा भी। ब्रेकअप से निपटने के लिए सिर्फ सिगरेट और शराब ही एकमात्र जरिया नहीं होता है। जिम में खुद को फूंक देना भी एक अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। जो बॉडी ब्रेकअप बनाकर देता है, प्रोटीन के डब्बे भी नहीं बनाकर दे पाते। दुनिया का सबसे बड़ा झूठ कि एक लड़का और लड़की दोस्त हो सकते हैं। अपोजिट लिंग में सिर्फ अट्रैक्शन पैदा होता है, दोस्ती नहीं। दोनों में से एक आज नहीं तो कल दूसरे के प्रति अट्रैक्ट होगा ही और उसका दिल टूटेगा ही। दोस्ती निभानी है, डिस्टेंस बना के रखो ताकि प्यार ना पनपे। अब मैं यहाँ राखी बांधने के लिए नहीं कह रही हूँ कि आप हर दूसरे लड़के को राखी बांध दो, क्योंकि दुनिया का हर लड़का आपको बहन के नजरिए से नहीं देखने वाला और देखना भी नहीं चाहिए। सबकी बहन बन जाओगी तो बन ठन कर किसको दिखाओगी। सस्ती हरकतें करने वाली लड़की कभी भी क्लासी हो ही नहीं सकती, फिर भले ही वो छोटे कपड़े हाई हील पहनकर शो शाय इंग्लिश बोलती क्यों ना नजर आ जाए। अगर आप किसी लड़के को सिर्फ इसलिए एंटरटेन कर रही हैं ताकि आप उससे अपनी लग्जरी जरूरतें पूरी करा सके, फिर आप क्लासी कहाँ से हो गई भाई। इंग्लिश में फ्लुएंट होना आपको समझदार या इंटेलिजेंट घोषित नहीं कर देता। अगर अंग्रेज इतने इंटेलिजेंट होते तो उनके दिमाग का इलाज इंडियन नहीं कर रहे होते। लोगों को तो आदत है ना गुलामी करने की, पहले अंग्रेजों की गुलामी करी, अब अंग्रेजी की गुलामी कर रहे हैं। अरे मोदी जी से कुछ सीखो, हमारे प्रधानमंत्री हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। विदेशी धरती पर जाकर हिंदी में भाषण दे के वहां का पूरा सिस्टम हिला देते हैं कि पूछने पे कि क्या बोल दिया, ट्रांसलेट कराते रोज ही, अनुवाद करने थोड़ी ना बैठा हूं मैं यहाँ पे, मैं तो चला अपने देश।
टाइम बदलता है, घर का कूड़ा भी एक बार को तो अपनी जगह बदलता ही है, और आप लोगों से उम्मीद करते हैं कि वो ना बदले। लोग भी कमाल हैं, पैसा कमाएंगे शरीर गवाकर, फिर उसी शरीर को कमाएंगे पैसा गवाकर। माना कि शुरू शुरू में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए अपने शरीर को थकाना पड़ता है, लेकिन जब स्टेबिलिटी आ गई तब तो रुको। नहीं जी, भागे चले जाएंगे, फिर अचानक से हार्ट का ब्रेक फेल हुआ कि धम्म से गिरेंगे। अक्सर बोल्ड फीमेल को देखकर लोग अपने दिमाग में एक परसेप्शन तैयार कर लेते हैं कि उसके साथ बेड पर जाना आसान होगा। जब यह आसान काम उन्हें मुश्किल होता नजर आता है तो वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, फिर उसी औरत को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए तो कहा जाता है कि बुक के कवर को देखकर अंदर क्या लिखा है इसका अंदाजा मत लगाइए, उसके लिए तो उसे पढ़ना ही पड़ेगा, वो भी गौर से। लोग कहते हैं कि एक सफल आदमी के पीछे एक औरत जिम्मेवार होती है। मुझे ऐसा लगता है कि एक सफल आदमी के पीछे सिर्फ उसके हालात जिम्मेवार होते हैं जो उसे मजबूती देते हैं। वो मजबूती उसका हौसला बढ़ाती है उन हालातों को बदलने के लिए। धंधा हर कोई करता है, लेकिन बदनाम फिर भी वेश्या है, क्योंकि वो अपने शरीर को थकाकर आपकी थकान को मिटाने का काम करती है। यार करती तो काम ही है ना, रिस्पेक्ट देम। लोग मुझसे पूछते हैं मैं इकतालीस साल के होकर भी खुद को फिट कैसे रख पाती हूँ। खाने को पानी से, पानी को खाने से रिप्लेस करके और बदन तोड़ के, बिस्तर पर नहीं जिम में। सब्जी में नमक कम हो या ज़्यादा, ये आपको मारने वाला नहीं, लेकिन आपकी एक छोटी सी शिकायत आपकी बेटर हाफ को कुछ देर के लिए मौन ज़रूर कर देती है। इस दुनिया में वो हर इंसान दुखी है जिसकी ज़िंदगी का चुनाव दूसरे लोगों ने किया है कि तुझे ऐसे जीवन जीना है, और वो तब तक दुखी रहेगा जब तक वो इस चीज़ का विद्रोह नहीं कर देगा। और जो इंसान विद्रोह करता है फिर वो रुकता नहीं, लोगों को रोक देता है।